हेलो दोस्तो एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का आपने ही यूटूब चैनल लर्दिंग कैफे में ये बीडियो ललित नरायन मितला यूनिवर्सिरी पार्ट वन के वैसे छातर शातराओ के लिए हैं जो अपना फर्स सेमेस्टर का एक्जाम देने वाले हैं आज की बीड दो नमबर कर रहेगा इससे पहले पिछले वाले वीडियो में इंपोटेंट सब्जेक्टिव कोईचन बता दिया हूँ अगर आप वो वीडियो अभी तक नहीं देखे हैं तो लिंक आपको डिस्किप्शन में मिल जाएगा या चैनल के पर लिस्ट में जाके आप वो वीड राजनीतिक प्रानी है अरस्तु ने कहा है अरस्तु की पुष्टक का नाम है पॉलिटिक्स अरस्तु की पुष्टक है किसने कहा है राजनीतिक कानूनी तोर पर यह असपष्ट करती है कि हमें क्या करना चाहिए और क्या नहीं अरस्तु ने कहा आप्शन भी हो जाएगा अर बश्तू, नेक्स्ट कोहिशन, वयवहारवादी, राजनीती सास्त्र का बौधिक धर्म चिंतन है, किसने कहा है, चाल्स ए मिर्यम, किसने कहा है, राजनीती सास्त्र के अलावा अन्नी कोई ऐसा विज्ञान नहीं है, जिसे अपने लिए परिभासिक सब्दावली की इतनी अध अधिक आवशकता है, जेली नेक्ने कहा, ओप्शन भी होगा, जेली नेक्स्ट किसने कहा है, कि राजनीती सास्त्र सिर्फ राजजी का अधियन करता है, बलौंसली ने कहा है, जे डबलू गार्नव ने भी कहा है, गैरिस ने भी कहा है, तो ओप्शन डी हो जाएगा, सभी न कहा है कि राजनीती Сाह्ट सिर्फ राजजी का आधियन करता है तो यह जो है जी आर सीले ने कहा है और C लोक ने भी कहा है दोस्तो इस वीडियो में डिटेल में एस बता लॉड़ाहं नहीं तो वीडियो लिंदी हो जाएगा और हमारा target है कि कम से कम समय में जादा से जादा question का practice करवा दिया जाए अगर आपको detail में पढ़ना है तो link description में दे दिया हूँ या channel के पर लिस्ट में जाके आप political science का video देख लिजिएगा उसमें detail में बताया हूँ question number 8 किसने कहा है कि राजनिती सास्त राजी और सरकार दोनों के अध्यन से सनबंदित है आर एन गिलकराइस्ट आर जी गेटेल हेराल्ड जेल लौशकी ये सभी कहा है तो option D होगा इन में सभी किसने कहा है राजनिती सास्त का प्ररारंब और अंत राजी से होता है J.W. Garner किसने कहा है राजनिती सास्त सरकार से संबद विद्या है A.S. Lecock ने कहा है किसने कहा है राजनिती सास्त सक्ती का विज्यान है George E.G. Catalin question number 12 किसने कहा है राजनिती सास्त किसी समाज में मुल्यों के अधिकाईक विभाजन का अध्यन है डेविड इस्टन किसने राजनीती सास्त्र के छेत्र को सैधानतिक राजनीती और वयवहारिक राजनीती नामक दो वर्गूत में विवक्त किया है फ्रेडरिक पोलॉक प्रमपरागत राजनीती सास्त्र के विद्वान है प्रम प्रागत राजनिती सास्त के विद्वान पलेटू है टॉमस हॉप्स भी है टो एच ग्रीन भी है तो आप्शन डी हो जाएगा सभी आधुनीक राजनिती सास्त्री है आधुनीक राजनिती सास्त्री आर्थर एफ बेंटले है गराहम वालास भी है चार्ल्स E. मिर्यम है option D होगा सभी किस ने कहा है जब कभी मैं राजनीती विज्ञान सीर्षक के अंतरगत परस्न पत्रों को देखता हूँ तब मुझे परस्नों पर खेद नहीं होता वर्न सीर्षक पर होता है तो ये किस ने कहा है मेट लैंड ने कहा है राजनीती सास्त्र एक विज्ञान है इसके पक्ष में निम्रिकित कौन तरक सही है तो इसके पक्ष में option A देखिए परयोगात्मक वीधी दुवारा राजनीती सास्त्र का आध्यान संभव है तो ये सही है इनमें भी भविस्वानी हो सकती है ये भी सही है इसमें विज्ञान की तरह परिव्यक्षन वीधी संभव है ये भी सही है तो option D होगा उपरयोग सभी किसने कहा है हम राजनीती में वैसा नहीं कर सकते जैसा कि राशायन सास्त्र में एक अनवेसक परयोग के समय करता है लेवी इसने कहा से related important question देखिए डेविड इस्टन द्वारा परतिपादित वयवाहारवाद का लक्षन नहीं है कर्मनिस्ट विज्ञान वयवाहारवाद विशेश महत्तु देता है ये किसपर में विशेश महत्तु देता है तो वयज्ञानिक इस्टन वयवाहारवादी अध्यन मुक्षिता सनबंदित होते है राजनीतिक वयवाहार से प्रासांगिक्ता का सिधान्ध किस्टे सनबंदित है उत्तर वयवाहारवाद से डेविड इस्टन ने उत्तर वयवाहारवाद की कितने लक्षन बतलाए है साथ लक्षन उप्षन ए होगा साथ उत्तर वयवारवाद का लक्षन नहीं है तक्नीक पर जोर उत्तर वयवारवाद का लक्षन नहीं है लक्षन जो वयवारवाद में तो है किन्तु उत्तर वयवारवाद में नहीं है वह कौन सा है मुल निर्प्यक्षता वयवहारवाद राजनितिक संदर्व में वैक्ती समुहों के वयवहार का अध्यन है या कथन जिस विद्वान का है वो कौन सा विद्वान है बलेएर कुलासा ओप्शन ए होगा बलेएर कुलासा वयवहारवाद में जिस दूर लक्षनों को जोड़कर उत्तर वयवहारवादी आंदोलन का निर्मान किया गया है वे कौन सा है संगती और कर्म निमलिकित में से वह विद्वान कौन सा है जो वयवहारवाद और उत्तर वयवहारवाद दोनों का परमुह परनेता माना जाता है डेविड इस्टन इसके बाद लोकतंत्र और अधीनायक तंत्र से रिलेटेट कोईशन निमलिखित में से कौन सी लोकतंत्र की विशेष्टा है लोक परभूता में विश्वास लोक प्रिये नियंत्रन बहुमत का सासन तो आप्शन डी हो जाएगा उपर युग सभी आरंब संबद है ये किस से संबद है अल्प तंत्र से संबद है नेक्स्ट कोईशन निमलिखित में से कौन सा ताना साही का लक्षन नहीं है लोक तंत्र का अबगुन है लोक तंत्र का अबगुन वोट बैंग की राजनीती निमलिखित में से कौन सा अधिनायक तंत्र का लक्षन नहीं है उत्तरदाई सरकार लोक तंत्र में अंतिम सक्ती नहींत होती है जनता में Q7 लोक तंत्र की सफलता के लिए कौन सा तत्व आवस्यक नहीं है पेसेवर राजनितिग्य आधुनिक विश्व के अधिकांस राजियों में किस परकार का लोक तंत्र पड़चलित है समाजवादी लोक तंत्र निम्लिखित में से किसने पर्तियक्ष लोक्तंत्र की वकालत की है रूसों ने लोक्तंत्र में अल्प संख्यों को के पर्ति निधित्व की बात पर किसने बल दिया है जे एस मील ने नेक्स्ट कोईशन पर्तियक्ष लोक्तंत्र के अनेक साधन है उनमें से सरवादिक लोक्तिरिये दो साधन कौन से है जन्मत संग्रह और आरामभक लोकतंत्र की सफलता के लिए आवस्यक सर्त है परबुध लोकमत अधिनायक तंत्र का लक्षन है निरंकुस परभुसत्ता अधिनायक वादी साचन का परमुः गुन माना जाता है संकट काल के लिए उपयोगते दोस्तो अगर आप चैनल पर पहले बार है तो सब्सकाइब करने के साथ साथ नरिफिकेशन बिल्को दबा के औल पे क्लिक कीजिए ताकि आने वाले वीडियो का नरिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे और वीडियो को लाइक करना मत अबी है तो उप्संडी हो जाएगा उपरियोग सभी इसके बाद उधारवाद से रिलेटेड इंपोटेंट कोईशन विचारधार सब्द का सरोपर्थम परियोग किया किस ने किया हेस्टर दी ट्रेसी ने एडम अस्मीत ने किस राज्जी का समर्थन किया अहस्त छेप वा प्रेक्ति साध्य और राज्जी जो है साधन है लोग कलियानकारी राज्जी की संकल्पना जिस विचारधारा से सन्बंदित है वह कौन सा है उधारवाद का आरंब जिस वयवस्ता के विरोज तथा आलोचना के रूप में हुआ वह कौन है राज साही और सम्मतवादी पादक माना जाता है अस्पेंसर को माना जाता है राजनीतिक सिध्धान्त के रूप में सरुपर्थम उधारवाद की असपष्ट अभिवेक्ति जिस विद्वान की रसनाओं में मिलती है वह कौन है जौन लॉक निवन में से जो विद्वान साकरात्मक उधारवाद से संब मर्थन करता है राज्य विहीन समाज का के मिनके इस अंद्रेंस को यदि सत्तना या सक्ति प्राफ्व्स नहीं होती तो वह बहुत से स्वेक्टी होता या कतिन किसका City Princess Login का option being Appro cop me description पिरिंस कुरोपोटकीन का आप्शन भी हो जाएगा पिरिंस कुरोपटकीन नेक्स्ट कोईशन राज जी की भूमिका पर सरवादेक आपत्ती निम्न में से किस राजनितिक दर्शन में की गई है अराजक्तावाद में निम्नांकित में कौन सालक्षन अराजक्तावाद से संबंदित नहीं है राज्य एवं आवस्यक बुराई कौन अराजक्तावाद का समर्थक नहीं है जे एस मील अगला कोईशन अराजक्तावाद समाज की वहस्तिती है जिसमें केवल वैक्ति के स्वयम पर सासन को ही नियायोचित रूप में मानिता प्राप्त होगी यह कथन है हक्सले का इसाई अराजक्तावाद जिस विचारक के विचारों को कहा जाता है वह कौन है टॉल्स अस्टॉम वीधी निर्मान लगभग सभी देशों में धनवानों के पक्ष में तथा निर्धनों के विपक्ष में होता है यह कथन है विलियम गोडवीन का इसके बाद राजी से रिलेटेड कोईशन देखिए राजी की सरुवत्तम परिवासा किसकी है जे डवलू गारणर राजी अलपसंख्यक या बहुसंख्यक वेक्टियों का ऐसा समुदाय है जो किसी परदेश के एक निश्चित भूबाग में रहता हो जो बाहि नियंतरन से मुक्त अथवा पराया मुक्त हो जिसका एक संगठित साशन हो तथा जिसके आदेशों का पालन नागरीकों का विशाल समुदाय संभवता करता हो यह परिवासा किसकी है जे डवलू गारणर की निमलिखित में राजी के मूलतत्व कौन से है राजी के मूलतत्व जनसंख्या है परदेश भी है सरकार एवं संपर्भूता है सरकार एवं संपर्भूता भी है तो option D हो जाएगा सभी next question किसने अग्याकारिता को राजी के मूलतत्वों में सामिल किया डबलू डबलू विलोवी J.W. गारणर की अनुसार राजी के कितने आवस्यक तत्व है चार एक आदर्स राजी की जनसंख्या पाँच हजार चालिस होनी चाहिए यह किसका विचार है पलेटो का रूसों के अनुसार एक आदर्स राजी के लिए कितनी जनसंक्या आवस्यक है 10,000 किसने भूमी को राजी का आवस्यक अंग सुईकार नहीं किया QGV, J.R.W.L.E, WW.W.L.E, ये सभी तो option D हो जाएगा सभी ने Next question, किसने भूमी को राजी के लिए अनिवारी बताया है Woodrow, Wilson, Blonsley, J.W.Garner ये सभी भूमी को राजी के लिए अनिवारी बताया है किसने कहा है कि मनुस्ति समुदाई निर्मान करने वाला प्रानी है और Next, Varkar, राजी और सरकार परसपर सनबंदित है कैसे सनबंदित है, तो ये दोनों एक दूसरी की सहायता करते हैं समपरभूता का आर्थ है समपरभूता का आर्थ राजी आंतरीक और बाहि रूप में सर्वोच और नियंतरन से मुक्त है सन्युक्त राष्ट की सदेशिता के लिए आधुनीक समय में कौन सा आवस्यक ततू है तो मननिता 15 अगस्ट 1947 के पहले भारत था एक गुलाम राजी किन विद्वानों ने राजी को एक कलियानकारी संस्था के रूप में सुईकार किया है टल्थूसियस नेक्स्ट कोईशन राजी के विक्तिवादी सिधान्त का आसे है राजी एक आवस्यक बुराई है राजी के विक्तिवादी सिधान्त के परमुख समर्थक है जेरेमी बिंथम हर्बर्ट अस्पेंसर हेरल्ड जेल लास्की ये सभी राज जी के वेक्टिवादी सिधांत के पर्मूख समर्थक है तो अपसन डी हो जाएगा सभी Next question राज जी का आदर्षवादी सिधांत राज जी को किस रूप में मानिता देता है एक सर्वोच नैतिक संस्था के रूप में राज जी के आदरसवादी सिधान्त के परमुख समर्थक है हीगेल किसने कहा है राज जी पिरित्वी पर परिमात्मा का आउतरन है तो ये हीगेल ने कहा है किसने कहा है मेरी आत्मा का निवास अस्थान राज जी में है कुमारी MP Follet किस ने कहा है सब कुछ राजी के भीतर है राजी के बाहर कुछ भी नहीं है और राजी के विरूर भी कुछ नहीं है तो ये जो है मुसलीनी ने कहा है राजी के समझोतावादी सिधान्द का समर्थन किसने किया है जॉन लॉक राजी के आंगेख सिधान्द का परतिपादन किसने किया है हर्बर्ट अस्पेंसर किसने राजी को वैक्ति का विराट सौरूप माना है पलेटो next question किसने राजी को साधी माना है others वारियों ने किसने कहा है जो मनुष सी राजी का सदसी नहीं है वह या तो देवता है या जानवर अरस्तू ने कहा है तो दोस्तो आज की वीडियो में इतना objective question रहने देता हूँ इसके बाद सम परभूता से लेटर जो important objective question रहे गिया है वो next वीडियो में practice करवा दिया जाएगा तो दोस्तो कैसा लगा ये वीडियो comment करके जरूर बताइए क्या वीडियो आपको अच्छा लगा या लगता है कि ये वीडियो आपके साथ-साथ आपके उन friends को भी help कर सकता है तो अपने दोस्तों के साथ वीडियो शेयर कीजिए अगर कोई doubt है या कोई सवाल है या किसी question का answer by mistake मेरे से गलत हो गया है तो comment करके बताइए ताकि next वीडियो में सुधार किया जाएगा तो चलिए अब मिलते हैं next वीडियो में तब तक के लिए take care, bye bye